हेलो दोस्तों न्यूस प्लस 21 में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रियान शा आई पीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग जिसे भारत का तेवहार भी कहा जाता है एक ऐसी लीग जिसमें खेलने का सपना हर खिलाडी देखता है आई पील ने अपने बीते 14 सीजन में एक या दो नहीं बलकि अंगिनत खिलाडियों का केरियर बनाया है यही वज़ा है कि जब भी आई पील निलामी होती है तो घरिलो और इंटरनेशनल सेज्ट के बड़े खिल और ब्रैंट वेल्यू साल दस साल बढ़ती ही जारी है इसलिए हर खिलाडी को आउक्षन का बेस सब्री से इंतजार रहता है और आउक्षन में सिलेक्षन के बाद इंतजार रहता है उन्हें मौका मिलने का तो दोस्तों आउक्षन की तारिक नजदीक आ गई है ऐसे में हम को अपने आज के वीडियो में बताएंगे ऑक्षन से जुड़ी हर डिटेल मेगा एंड मिनी ऑक्षन इसके शुरुवात करने के लिए इसके तरीके को जानते हैं तो दोस्तों आई पील में दो तरह के ऑक्षन होते हैं मिनी एंड मेगा ऑक्षन में आउक्षन से पहले टीम को रिज़िएंग करने का नियम था तो 2014 मेगा औक्षण में चार से बढ़कर पाच खिलाडी हुए, जब कि 2018 एका औक्षण में टीमे सिर्फ तीन ही कला BO को रिज़िक कर सकती थी, मगर 2022 मेगा औक्षण से पहले पूरानी टीमें लगभक 4 खिलाडी रिज़िक कर सकती थी बता दे कि मेगा आक्षन का आयो जन 12 और 13 फरवरी को बेंगलूरू में किया जाएगा IPL के इतिहास में ये पहला मौका है जब मेगा आक्षन में 8 नहीं बलकि 10 फ्रेंचाइजी हिस्सा लेंगे जिहां इस बार के आक्षन में एहमदाबाद और लखनाओ की टीमें भी शामिल होंगी इससे पहले IPL में 8 टीमें ही खेला करती थी लेकिन इस बार BCCI ने इसमें लखनाओ और एहमदाबाद के रूप में दो टीमों को शामिल किया है एहमदाबाद फ्रेंचाइजी का मालिकाना हग CVC Capitals Partners के पास है आक्षन में CVC Capitals ने एहमदाबाद फ्रेंचाइज को 56 करोड में खरीदा है दूसरी नई टीम है लखनाओ जिसका मालिकाना हग RPSD ग्रूप के पास है जिसके मालिक संजीव गोईन का है जिन्नों ने लखनाओ फ्रेंचाइजी को 7,090 करोड में खरीदा है लखनाओ फ्रेंचाइजी ने अपनी टीम का नाम लखनाओ सुपर जाइंट्स रखा है मेगा आक्षन 2022 के लिए देश और विदेश से 1200 से अधिक खिलाडियों ने अपना नाम दिया था जिन में से 590 खिलाडियों को चुना गया है इसमें 228 केप्ट यानी इंटरनेशनल मैच खेल चुके खिलाडी है 355 अनकेप्ट खिलाडी और 7 खिलाडी S.O.C.8 देशों से भी है कुल 48 खिलाडियों ने अपना बेस प्राइस दो करोड रखा है 20 खिलाडियों ने अपना प्राइस थोड़ा कम 1.5 करोड रखा है जबकि 34 खिलाडियों ने अपना बेस प्राइस एक करोड रखा है कुल 590 में से 300 खिलाडी भारतीय है जबकि बाकी के 220 खिलाडी है वो विदेशी है जिनमें ऑस्ट्रेलिया से सबसे ज्यादा 47 खिलाडी, वेस्ट इंडीस से 34, साउथ अफ्रीका से 33, श्री लंका से 23, और इंगलेंट और न्यूजिलेंड से 24, अफगानिस्तान से 17, बांगलादेश और आयरलेंड से 5, नामबीबिया से 3, स्कॉटलेंड से 2, नेपाल, अमर विदेशी, दो भारतिये हो सकते थे, वहीं आठ पुरानी टीम मैक्सिमम चार खिलाडियों को रिटेन कर सकती थी, जिसमें सिर्फ दो विदेशी खिलाडी हो सकते थे, जिहां आपको बता दे, पिछले साल 30 नवंबर को, आठो टीमों ने रिटेन किये गए खिलाडियों की लिस्ट जारी कर दी थी, मुंबई, चिन्नाई, कोलकता, दिल्ली ने 4-4 खिलाडियों को रिटेन किया, वहीं हैद्रबाद, राजस्थान और बैंगलोर ने 3 खिलाडियों को तो पंजाब ने सबसे कम 2 खिलाडियों को रिटेन किया, बता दे, सभी 10 टीमों को 90 करोड का दूसरे के 12, 3-8 चौथे की 6 करोड होगी, 3 खिलाडियों के लिए 33 करोड जिसमें पहले खिलाडी की कीमत 15, 2-11 और तीसरे की 7 करोड होगी, 2 खिलाडी के 24 करोड और केवल एक खिलाडी को रिटेन करने पर 14 करोड रुपे काटे जाएंगे, यदि टीमें दिये गए पैसे से ज इंट्रनेशनल मैच नहीं खेला तो केवल 4 करोड़ रुपे ही काटे जाएंगे यही वज़ा है कि मैंग अगरवाल को पंजाब किंग्स ने 12 करोड में साइन किया लेकिन पर्द से जो है वो 14 करोड कटे और अश्वदीप को 4 करोड में साइन किया लेकिन नियमों के अनुसार और दो खिलाडियों को साइन करने पर पंजाब किंग्स के पर से कुल 28 करोड की कटौती हुई तो दोस्तों ये थी आपके लिए IPL आक्षिन की सीधी जानकारिया हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाए देखने रहे ये न्यूस प्लस 21 आपके हग की बात आज ये खेल है जवानों का अलपेलों का मसतारों का ये खेल क्यारों इस खेल क्यारों का कहना